मुझे जिक काशिफ जैसे जलाद इंसान से बचाएं प्लीज हानिया तुमने फिर से उल्टी सीदी बाते शुरू कर दी ना अम्मी मेरा यकीन करें मैं सच बोल रही हूँ देखो हानिया कान खोल कर सुन लो काशिफ चाहे तुम्हें जान सही मार दे अब वही तुम्हारा शोहर है वही सब कुछ है भाइ ऐसे कैसे नहीं जाएगी नौकरी पे अगर यह नहीं जाएगी तो घर का खटचा कैसे चलेगा तेरे अकेले की बच की बात तो नहीं है अम्मा ये सब तुमहारी वज़ा से हो रहा है तुझे मैंने कहा तो इससे घर के ज़्यादा काम नी कराना तुने भी डाल दिया बोज उस पे अब अकड़ गई ना वो निश्टों पे कैसी छलाई ये दुद्ने है निश्टों पे कैसी छलाई ये दुद्ने है चिप कर चो ना बिटा क्यों आपा की फजल बातों को दिल पे लगा रही हो उनकी तो आदेते बोलने की वैसे भी आपा से इस मौके पर इतनी दिल दुखा देने वाली बातें करने की तवको नहीं थी बहुत दिल दुखा है मेरा उनकी तो आदेते हमेशा से ऐसी करती हैं साथ में बुशरा भावी को भी मिला लेती हैं आपने देखा नहीं था? दोनों नंद भावज मिलकर कैसी बाते सुना री थी हमें? अरे सब देखा और सुना है मैंने सच पूछो तो भाई साथ के मूँ से इस रिष्टे की हां की थी मैंने वरना बुशरा भावी के नखले से कौन वाकिफ नहीं है? रे किसी को इनसान ही नहीं समझते ये लोग हम लड़की वाले हैं ना इसलिए सारी दुनिया के जोते भी हम इखाएं मैं आप लोगों से कह रही है आप लोग इंकार कर दे मैंने महाँ शादी नहीं कर ली बेवकूफों वाली बाते मत करो हानिया यह हम बड़ों की बाते हैं इनसे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है तुम पर अपने सास सुसर की इज़त करना ऐसे ही फर्ज है जैसे हमारी अच्छा आप यह बताईए के करेंगे क्या अगले जुम्हे को तो निकाहे और आप पाने जीना मरना ही खतम कर दिया करती हैं तो करें मैं रशीद भाई को दावत दे आऊंगा उन्होंने आना होगा तो आ जाएंगी अगर हम उन्हें मनाने ना गए तो वो तो मजीद नाराज हो जाएंगी और शादी में शिरकत भी नहीं करेंगी अरे नहीं करती तो ना करें हानिया की शादी उनके बगार भी हो जाएगी बलके बेतर ही होगी वो आकर बाते ही बनाएंगी खर तुम यह सब छोड़ो मिठाई रखी है मौड़े में तक्सीम करो सुनाए ना तुमने इचा चलो चुप कर जो मिठाई तक्सीम करके आती हो देखो तानिया पागल मत बनो ऐसी जॉब्स बार-बार नहीं मिलती वैसे भी पांचे महीने बाद तुम्हें मिठानिटी लीव मिल जाएंगी छुटियें छुटियें फिर पस करो मैं भी इंसान हूँ घर का काम स्कूल काया काम टूशन का काम इतने काम नहीं कर सकती हूँ वैसे भी आजकल मेरी तबिये ठीक नहीं रहती है कुछ तो एहसास होना चाहिए तुम्हें किसने कहा इतना ज्यादा काम करने को जितना होता है उत्ता करो बागी छोड़ दो बाद में कर लेना बाद में भी तो मुझे ही काम करना होता है अच्छा चलो ठीक है मैं किसी मासी का बंदोबस करता हूँ जो उपर का काम कर ले तो मस्कूल टूशन करो बस मासी जतने पैसे लेगी वो तुम्हारी तन्हा मुझे डबल है कैसी बाते कर रही हो दे देना कुछ पैसे और उपर सा टूशन के पैसे भी तुम्हारे पास आते हैं क्यों इतनी खुदगर्ज हो रही हो तो आखर में मुझे क्या मिलता है आनि यह सब हम अपनी फैमिली के लिए कर रहे हैं ना किसी और के लिए तो नहीं कर रहे हैं ना बाकी काम अम्मा देख लेंगी देखो तानिया मैं बिजनस शुरू करने का सोच रहा हूँ बस थोड़ा सा सबर और करो जब बिजनस सेट हो जाएगा ना उसके बाद मैं तुम्हे अयाशी कराऊँगा बस इस वक्त थोड़ा सा मेरा साफ दोता हूँ जाएगा जालो, देहन से गर जानाएगा जरो बिल्कुल विद इन चारास पर घर जाने का अमने कितना कम टाम स्पेंटिया है साथ में मैंने रिक्षिवाले को अड़र संजा दिया अब सीधा कर दो अच्छा थीख है मैं और सहली जाता हूँ लेकिन भी मुझे प्रामिस करो कि मुझे कॉल करोगे आना में पर टाइम होगा तो मैं तर्लूँगा अच्छा नहीं प्रामिस करो अरे क्या करें या सब देख रहें आपर सौलो जाओ बटो अच्छा लेकिन कॉल जरूर कर दादा रहने दें आपका बस चले ना तो आप अपनी सारी कमाई अपने कंगले भाई और उसके उलादों पर लुटा दें बस करो भाई अरे जिन्दगी में पहली बार कुछ देने की कोशिश कीती आनिया को और ना तुम तो एद हो शबरात हो कुछ तेने नहीं देती हो हाँ तो ठीक करती हूँ ना रमजान में खुद तो कोई तरकी की ना इस और जिन्दगी क्यों है का मेंड़क बना रहा तो हम क्यो अपनी मेहनत की कमाई उसवर लुटाएं अरे कौन लुटा रहा है कमाई तुम जपट के सारे पैसे वापस तो ले आई अब किस बात का शोर है हाँ तो ठीक किया ना कहा गई थी तुम अपनी फ्रेंड की तरफ गई थी तुमने इसे बताया नहीं था कि आज भाई का दिन तेह करना है इसे भी चलना है शाथ तो ये क्या करती वहाँ जाकर अरे इतनी नाजुक मेरी बच्ची है रमजान के घर की गर्मी देखी थी ये बरदाश्त करपा थी तही है भाई सही है दुनिया में एक आप नाजुक है और एक आपकी आउलाद मनना बाकी सब लोग तो लोहे के बनेगा अजीब मनतके अजीब मनतके अबे ये तुमने क्या हरकत की अपने भाई से जगड़ा कर आती आप तो ना दुनिया के गम में मर जाए कभी बीवी की साइड मत लीजेगा आपको तो दूसर ही ठीक लगते अरे मैं तो ये जानने की कोशिश कर रहा हूं कि उन बिचारों ने आपकी शाइन में कौन सी गुस्ताखी की कि आपने ये तमाशा खड़ा कर दिया पेट के पापी है मैंने कुछ भी नहीं किया एक तो मेरे बेटे के रिष्टे से इंकार कर दिया और रमजान को देखें जरा सीधी बात ना बताना हमेशा की तरह लोगों को और बातों को उल्जा के रखना ठहर जाओ मिया सांसों लेने दो कुछ भी नहीं कहा मैंने हानिया से सिर्फ इतनी सी बात की है कि अच्छी लड़कियों की तरह अपना घर बसाना रमजान शुरूई हो गया आप होते ना तो पता चलता अरे तुमने कोई और भी बकवास की होगी रमजान इतना बद लहाद नहीं है कि घर आए मेहमानों से उलच पड़े बात सुने है नमजान का हो गया दिमाग खराब पागल हो गया है वो वो बेहया है लड़कियों ना उसकी सुल्टे समझने की सलाइयते खतम करती है आप होते तो पता चलता अरे तुमने उस गरीब से यकीनन कोई और बकवास भी की होगी हद करती हो तुम ये मेरे जहेज के जोड़े हैं बड़े संभाल के रखे थे सोचा था तानिया के काम आएंगे खिलो खेर अब तुम्हारे काम आजाएंगे बेटा तुम इसमें से पसंद कर लो तुमें कौन सा पसंद है वैसे तो पुराने हैं लेकिन पुराना फैशन भी तो आई जाता है वापस ठीक ही होंगे अम्मे आपको जो अच्छे लगें रख दीचेए का कैसे बाते कर रही हो बिटा पहनने तो तुमने है ना तुम पसंद करो ना मुड़ते को क्या फर्क पढ़ता है कुछ भी पैना दिया लाल चोड़ा क्या करना साब ने अच्छा किया हानिया से पैसे वापस लेकर इस कितनी अवकात है उसे हजारों रुपे दिये जाएं हम बेस्ती तो मैंने दोनों माबेटी के खूब की अगर बड़ी ठीट है बोली कुछ नहीं बोल भी कैसे सकती है खानिया को रुखसतों के हमारे ही घर आना है बोल कर जाएंगी भी कहां वैसे भी उनकी हिम्मत नहीं है कि भा हमारे उपर रोब जमा सकें उनका सारा जोर तो बस सल्मा पर ही चलता है क्या मतलत? सल्मा की कॉल आई थी हमारे आने के बाए दोनों बेहन भाईयों में बहुत लड़ाई हुई सल्मा तो मरना जीना खतम करके आई है रमजान के साथ वैसे खानदान की तारीख कवा है खुपो ऐसे हर मौके पर एहम ऐलानात और लड़ाईयां जरूर करती है सल्मा वैसे है बड़ी फसादन ये बात ठीक है मना लिया बीबी को माता टेख के शरम से डूब मर जोरू के खुलाब अमा क्या मुसीबत है? समझा करो मजबूरी है ना क्या मजबूरी है? तू उसका शोहर है या वो तेरा? मजबूरी को समझा करो उसने घर के सारे काम स्कूल ट्विशन सबसे माना कर दिया था तो उठा के बार फेखना इस मूज़ोर को दे दे तलाग उसे ऐसे कैसे तलाग दे दू उसे में हाँ? मसलियत भी किसी चिडिया का नाम होती है अभी जूता हुटा और के ना तेरी इतनी बजाओंगी कि तेरे हाथों से सारे तोते और चुडिया उड़ जाएगी दूत की ज़ाक की तरे बैट गया ना तू बेगहरत कहीं का अब माँ चंद दिन सबर कर ले थोड़ा उसका काम में हाथ बटा दिया करना अब तेरी मा तेरी जोरू की खिदमत करे जरा सी शरम है नहीं है तुझ में के मैं उसके खिदमत करूँ नहीं करना तुम कोई भी काम कर लूँगा मैं खुदी बंदोबस सब काम मैं खुद कर लूँगा हाँ अच्छी तरह बंदुबस करना और अपना कोई काम भी अब मुझसे मत कहना समझा बेशरम बेहा है निकल डफा बेशरम जो रूका गुलाम कहीं का बेशरम मा से काम करवाएगा अच्छा बेशरम अपने रूम में रेस्ट करने अब मुझे अराम से उठाईएगा नोशार तुम क्या करी थी उस अवार इस्वर के साथ हमें कोजे जिए जॉड़ों मुझे जगली मिफान कि तुम आभ को पता इसका का साथ आप पूछे से क्या करी थी इसके साथ मैं किसी के भी साथ हूओ तुमे इस से क्या नोशार प्रल बेशश नेपस है कि जानती हूं बिटा, तुम इस उस्राल में बहुत सारी मिश्किलात और परिशानियों का सामना करना पड़ाईगा। गुजारा करना बहुत मुश्किल होगा। तो पर आप लोग मुझे क्यों उस जानने में था क्यों जाने हैं। लेकिन मुझे अपनी तर्बियत पर पूरा यकीन है। तुम हमारा सर शरम से जुकने नहीं दूगी। पेरी बच्चे। यह क्या हंगामा खड़ा किया हुए तुम लोगोंने। अरे कोई इंसान वाली बात है तुम में। आप उससे भी तो पूछें। वो कहां गई थी उस अवारा असफर के साथ। पापा मैं तो अपनी फ्रेंड के घर गई थी। वापसी पे टैक्सी खराब हो गई तुम आचानक असफर आ गया। मेरी हेल्प करने रुक गया था वो। और तुमने इतना बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया घर में। शर्मानी चाहिए तुम्हें यार। यह जाहिलों की तरह इस तरह चीखते चिलाते हैं घर में। तो आप लोग इसे भी तो रोके। इसका जहां दिल करता है यह मूँ ठाकर सली जाती है। मैं ममा से पूछ कर गई थी। बताए ममा। हाँ, मुझसे इजाज़त लेकर गई थी अपनी सहली के घर। अचा आप यह बच्चों की तरह लड़ना बंद करें। और नोशाबा, तुम भी ज़रा आने जाने में इतियात किया करो। ड्राइबर के साथ जाय करो साथ। जी पापा, अब मैं जाओ। देख आपने, देख आपने किस तरह मूँ बना कर गई है। यार, बच्चों की तरह यह मरना जगरना कब तक जारी रहेगा। बिटा, अगले हफते तुम्हारी शादी है। तो हानिया आएगी ना तुम्हारी बीवी, तो वो सोचेगी कि मेरे मिया का बच्पना अभी तक नहीं गया। बस रहने दे। हानिया तो खुझ जैसे बड़ी नोबल इनाम जाफता है ना। अरे उसका और काशी का क्या मुकाबला? हाँ, देखिए, उसका तो किशी से मुकाबला नहीं है। लेकिन आप अपना मुकाबला जारी रखिए। काशी, तुम्हारी जित पर हानिया यहां आतो रही है। मगर एक बात कान खोल के सुन लो उसको अपनी औकात में रखना समझ गए। तो प्लीज मामा मुझे पता है मुझे क्या करना है। आपकी बतानी की जरुवत नहीं है। आरको इपनी मन मानी कर रहा है। को रहा है। को बत्तको चुष्ष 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 अपको कर दो! कर दो! कर दो! हलो! अलो हलो हलो! कहां थी तुम? कब से काल करां तुम्हें? कॉन यू टारी तुम वो, मैं नमाज पढ रही थी वो! नौशो चुए खाके बिल्ली हच को चली आपने फोन किया है, कोई काम था क्या? क्यो? बीबी हो तुम बली इसी काम के बएर कॉल नहीं कर सकता क्या? इसी क्वाद बताओ कुछी दिन बाकी है तो मेरे घर आने माली है कैसा लग रहा है तुमा? जी ठीक मेरे साथ बात करते हुए शर्म हाती है क्या? अस्वर के साथ तो बहुत दांत निकाल निकाल के बाते करती थी मैं आपकी बात का जवाब देतो रही है मुझे को रोबोटिक जवाब नहीं चाहिए ठीक से बात किया करो मुझे वैसे याद आया कि हमारी बात तेह हुई है और तुमने मुझे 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 बारक बात नहीं थी ऐसा क्यों? किस से बात हो रही है? आपकी बहु से आप करेंगे? ना बबाबा मुझे तो माफ ही रखो और इसको भी को दो दिन सबर कर ले इसी घर में आना है करती रहेगी सारी जिन्दगी तुमसे बात चरो हानिया मैं बाद मुबात करता हूं से बाई यह कौन कमबखत बीदहारे घर में गुसा और सब कुछ लूट कर ले गया तु यकीनन सोती रह गई होगी घदे घोड़े बेच के और सब कुछ लुटवा लिया तुने क्या किया है मैंने मैंने क्या किया है वैसे तानिया यह बता चक्कर क्या है क्या मतलब क्या आपका मतलब यह कि बाहर वाले दर्वाजे में ताला अंदर से लगा था लेकिन चोर तेरे कमरे में गुसा कपड़े और जेवर लेकर भाग गया यह तेरी कोई चाल तो नहीं है तो मेरा नुकसान हो ओपड़ा मुझे पे चक कर रही है देख बीबी घर की लंका जो है ना हमेशा बेदी ही ढाते हैं सीधे सीधे मुझे ही बता इस सारा माल और असबाब तुने अपने किस यार को दे के यहां से भगाया है अम्मा अम्मा तम्मा क्या ठीक कह रही हूं मैं अच्छा ठीक है मुझे ना बता नासिर आएगा खुद ही पूछेगा तुससे घर में चौर गुजगिया क्या देख ये बात पूरे महले में आपकी तरह पैल गई है ये तेरी जोरू का चलायवा चक्कर है चौर जो है ना सिर्फ इसके कमरे में आया जेवर और कपड़े लेकर रो गया ताणिया बता हो क्या हुआ बता हो क्या मिन विन करके पूछ रहे मर्ग बन के पूछ दो लाफे में देख खुद ही उगल देगी कि किस यार को इसने यहाँ पर बुलाया तो रूसने धाका डालाए आपका बेटा नासिर इसे रिडाकर डाले अपने ही घर में सर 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 आप आप दो गेंटे से कहा थे मैं तो किसी काम से किया था लेकिन तुम इतने परिशान की लग रहे हैं सर कैश रूम की चावी किसके पास है सर मेरे पास यह लेकिन तुम इतने परिशान हो के क्यों बूच रहे हैं सर फिर तो बड़ी मुश्किल हो गई है क्या कह रहे हो? कैसी मुश्किल है? सर आपकी गैर मुझूद्गी में कैश रूम से 20 लाख रुपे गाइब हो गए है सबका शक आप पे ही है क्या? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? ये तो मुझे नहीं पता लेकिन आफिस में बड़ा हंगामा मचा हुआ है मैं खुर बास से जाके बात करता हूँ रुकें बास बहुत गुस्से में सबको बाते सुना रहे है अभी तक आप पे किसी की नदर नहीं पड़ी है मैं कहे रहा हूँ आप यहां से भाग जाएं तुमारा दिमाँ सही है? मैं कोई चोर हूँ जो यहां से भाग जाओंगा आप चोर नहीं है मगर बना दिये जाएंगे अपने वकील से बात कीजिए फिर बोस से बात कीजिएगा मनना एक बार अगर जेल चले गए तो बस फिर जेल तुमारा दिमाग सही है पागल दो नहीं हो गए तुम यह तुम किस तरह की बाते करें आप दोनों में असफर कौन है मैम आपको मेरे साथ थाने चलना होगा अगर क्यों रबन के इल्जाम में देके इंस्पेक्टर मैंने कुछ भी नहीं किया है देके आपको जो कुछ कहना है थाने चलके कहिएगा बेतर यह होगा आप श्राफर से हमारे साथ थाने चलिए सुनो यह फाइल समालो चलिए दिमाग तो ठीक है तेरा मेरे बेटे पे इल्जाम लगा रही है तू यह तो आप अपने बेटे से पूछे क्या वकॉस करी हो तुम दिमाग तुनी चल गया तुमारा मैं अपने घर में चोरी क्यों करूंगा हा, हा, मेरे बेटा क्यों अपने घर में चोरी करेगा, धिमाग ठीक है तुम्मारा, तुम लोगी ढ्रामे बाज़ा भगों भी गहींगी अच्छा, अच्छा, तो ये चोड नहीं है, ये चोड नहीं है और अगर मैंने ये थाबित कर दिया कि ये चोरी नासर ने किया है तो फिर क्या सजा देंगे अब चोर को अब आज लीचे करो अपनी और तुम थाबित कैसे करो कि मैंने चोरी किये चलो ये तो बात की बात है, अब अपनी खेर मनाओ, और अगर ये बात साबित नहीं हुई, तो याद रखना तानिया, मैं और नासर मिलके तेरी चमड़ी उधेर देंगे, सुबूत पेशकर अरे अमाँ छोड़ो इसे ये तो पागल है, हमें क्या जरूरत है इसकी बात को सीरियस लेने की आओ तुम तु चुप कर जा, इसकी हिम्मत कैसे हुई तुझ पर इल्जाम लगाने की, सुबूत निकाल क्या है ये? ये मेरा सेवर नी तो और क्या है? जो देन राद मैरे स्कूल में पढ़ा पढ़ा के, मेहनत करके, कमेडियां डाल डाल के, ये सेवर बनाया ये किसका सेवर है, बुले! इल्जाम लगाती है मुझ में! बस! अपने! अरे सल्मा, एक बुरी खबर है, ओहो, आपका भी अच्छी खबर लेकर आए हैं, क्या हुआ हा, हानिया घर से भाग गई क्या? अरे खुदा का खौफ करो, दूसरे की औलाद का बुरा चाहने वाली की अपनी औलाद के साथ बुरा हो गया है अरे असफर को कुछ हो? अरे असफर के दोस्त का फून आया था, वो बता रहा है कि असफर को पुलिस पकड़ के ले गई है हाई लाँ, क्यों? क्या किया है मिरे मासुब बच्चे ने? अरे किसी खबन का इल्दाम है उस पर अरे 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 अल्ला करेगा तुम ऐसा करो के खलील भाई को फून करो मेरे तुम को वाक्फित है नहीं, खलील भाई संबाल लेंगे सब कुछ सबसे बड़ा है, साधी जिन्दगी शुतरमुर्ग की तरह रेत में संदेकर बैटे रहे बस ऑफिस से घर, घर से मस्जिद यही काम रहा है आपको खलील भाई को देखे, कहां से कहां पहुंच गए बस तुम ताने दो या अपने भाई से बात करो, मैं जा रहा हूँ थाने मुबाईल, हाँ, वहाँ, यह, यह, आला, खलील भाई हलो, हाना तो सबसे बारी गलती की मैंने, सबसे बड़ा गुन है यह क्या कि मैंने एज जैसे उल्लो के काम से शादी कर ली लेकिन बस, मैं अब मजीद जुल्म नहीं सोहूंगी, सुना आप लोगों ने फो कॉट सेख मामा, असपर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बस बस, जैदा उसकी हमायती बनने की जरूरत नहीं है तो शुकर खुदा का कि मैंने तुम्हारे कहने में आकर उसके बारे में कुछ सोच नहीं लिया और नाज लोग हमें भी ताने दे रहे होते, कि इनका दामाद फ्रॉड है हाँ हाँ, कैसी हो तुम? और वागी सब लोग का है वो अमी महले में कहीं गई है और अबू का पता नहीं साइटाइम पर है ना मैं? हाँ लानत है तुझ पर नासर ये जरा से औरत तेरे काबू में नहीं हारी है तो अमा मैं क्या करूँ? चार चोट की मार लगा दे, दे, कैसे गूरी है के कच्छा चबा जाएगी हम दोना मा बेटे को खबरदा खबरदा जो मुझे किसे ने हाथ लगानी की कोशिश भी की तो मैं पुलिस को बिलवा लूँगी जब हमारे घर का मसला है तो तुम पुलिस को बुलाओगी? बिलकुल किसी को मान में मत रहना? हाँ, देखो जिस ठाल में खाया उसी में छेट करती है घर से भाग कर आई, हम लोग ने तुझे पनहा दी मेरे बेटे ने इज़त के साथ तेरे साथ निकाह किया और उसी को पुलिस में पकड़ा रही है तो? हाना तो सबसे बड़ी गलती की मैंने सबसे बड़ा गुन है ये किया कि मैंने इस जैसे उल्लो के काथ से शादी कर ली लेकिन बस, मैं अब मजीद जुल्म नहीं सोहूंगी सुना आप लोगोंने तानिया तुबे, क्या हो गया, तुम गुसा क्यों कर रही हो इतना नासे मैं तुमसे कह रही हूँ अब भी और इसे वक्त जाकर मेरी सारी चीज़े मुझे वापस लाके दो नहीं तुमे तुमें हमालादे बंद करवा दूगी में बेरे पास चीज़े नहीं है तो कहां से लाके दूँ तो पे ठीक है तुम इस तरह से नहीं मानोगे ना मैं पुलिस जेशिन जा रही हूँ वहाँ पे जाके रिपोर्ट दर्च करवाँगी पुलिस खोदा के तुम लग उसे समा निकल वाएगी रुको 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 रु हाई मेरे ल्ला ये क्या कह रहे है आप असफर को पलीस पकड़ के लेगी लेकिन क्यूं उसके दफ्तर में कोई गबन हो गया है बीस लाक का लेकिन इसमें असफर का क्या कसूर बई कैश रूम की चाबी असफर के पास होती थी उसके दफ्तर वालों को इसी पर शक है आपको भी ये यकिन है के असफर कसूर बई हर गिस नहीं असफर ऐसा कर breeding नहीं सकता मुझे पूरा यकिन है कि दफ्तर वालों को कोई गल्त फहमी होगी हो सकता है किसी ने उतके खलाफ साजिश की वो बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, अस्वर जैसा शरीफ और इमानदार लड़का दुनिया में होता कहा हैं? या अल्लाओ, प्लीज अस्वी के हिफाज़त करें, उसे इस मुश्किल से निकाल दें, वो घर जल्दी वापस आजाएं ममा, ये डैड का गया जल्दी में? वो ही मुल्ला की दौड मस्दी तक, गया अपने बेनभाइयों में और कहां ओ, इसका मतलब रमजान चाचु के अगाएं नहीं, नहीं, वो सल्मा का फोन आया था, बड़ा रोध हो रही थी, अस्वर को पुलिस पकड़ के ले गई है ना वाट? अस्वर को पुलिस? लेकिन क्यों? फ्रॉड किया है भई, उसने आफिस में, और क्यों? ममा, इंपॉसिबल, अस्वर ऐसा करे नहीं सकता खेर, ये तो पुलिस ही बताएगी पैसे गरीब घरानों के लड़कों का ना, पैसे देखके इमान खराम होई जाता है फो गॉड सेख ममा, अस्वर ऐसा बिलकुल भी नहीं है बस बस, जएदा उसकी हमायती बनने की जरूरत नहीं है तो शुकर खुदा का कि मैंने तुम्हारे कहने में आकर उसके बारे में कुछ सोच नहीं लिया और नाज लोग हमें भी ताने दे रहे होते, कि इनका दामाद फ्रॉड ही है सुननी आपने नियूज देख लिया डैट के बतीजे का कारनामा हाँ, पता चला है मुझे और पका यकीन है मुझे इस बात का कि असफर की नियत डोल गई होगी अरे ऐसे ही तो मैं इस खांदान के खिलाफ नहीं हूँ ना तैर, जो भी हो अच्छा ही हो लेकिन मुझे इस बात समाज नहीं आ रही हूँ ममा ये डैट को वहाँ भाग कर जाने की क्या जरूरत थी तो मैं कैसे रोकती जैसे ही सुना, बस भागते चले कर सारी जिन्दगी ना इन बेहन भाईयों के पीछे खुआर रहे जोंकों की तरह चिम्टेवें ये लोग जोंकों की तरह सडने देते हैं इसे दो-चार दिन थाने में अकल्टिकाने आ जाती उसके करना तो यही चाहिए था सडाते उसको जेल में भागते हैं पाकलों की तरह बहन भाईयों के पीछे छोड़ दो मेरे पाउ करती आजाए मैं पागल था बेवकूफता बहग गया था उस लड़की की बातों में आ गया था मैं अन्य तुम्हें तो बता है ना मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ बहुत अची तरह से जानती है प्लीज मुझे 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 माफ कर दो ना मैं तो तुम्हारी सारी चीदे भी वापस लेया हूँ कानों को हाथ लगा रहा हूँ प्लीज माफ कर तो मुझे तुमसे कोई गिला नहीं है नासिर खलती तो मैंने की जो तुम पे अतमाद कर बेटी अच्छा पुरानी बातों को वुला दोना मेरे बाप की थोबा आएंद ऐसा कुछ नहीं होंगा तुम्हें शिकायद का मोका angles सबक तो मुझे मिलै अपने इमाबाफ की नाफर्मानी का तुमने अच्छा नहीं किया नासर मेरे साथ तुमने बाप बुरा किया मेरे साथ मैं किया किया खुआप क्या क्या खुआप सजा कर आई थी यहां पर तुम्ने मेरे सथ क्या की मैं बहुत शर्मिन्दा हूँ मैं बहुत शर्मिन्दा हूँ तानिया मैं अम्मा की बातों में आजाता था लेकिन अब अब ऐसा कुछ नहीं होगा मेरे येकीन करो अब यकीने तो नहीं आएगा देखो मैं माफ़ी मांग रहा हूँ अब तुम जैसा कहोगी वैसा होगा हमारे आने वाले बच्चे की खातिर उसके गुनागार बाप को माफ कर दो मैं तुम्हे यकीन दिलाता हूँ आज के बाद कुछ नहीं कहोगा तो प्लीज प्लीज माफ कर तुम्ह देखें इस्पेक्टर साब आप मिर्मानी फर्मा कर हमारे बच्चे को हमारे साथ रोवना करते हैं और जो आपके खर्चे पानी बनता है वह हो आपको देने को दे यार है खलीज साहब, खर्चे पानी से बहुत उपर चली गए है ये बात और आप बड़े लोग हैं और आप अच्छी तरह जानते लग बड़े लोग अपना लुकसान किसी सूरत-बरदाश नहीं करते हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं कि 20 लाक रुपए कोई छोटी मुटी रखम नहीं है। लेकिन इन इस्पेक्टर साब मेरे बेटे पे जूटा इल्जाम लगा है। आप ठीक कहे रहे हैं। ऐसे ही होगा। चला ऐसा करें कि असल मुझरिम को हमिला दें और अपने लड़कें को ले जाए। देखें इस्पेक्टर साब आपके आईजी जो हैं वो मेरे बहुत अच्छी दोस्त हैं। अगर आप मेरे बती जो को नई छोड़ेंगे तो मजबूरन मुझे उनसे बात करनी पड़ेंगी। देखें मेरी बात समझने की कोशिच कीजिए। मुझरी बड़े तगड़े लोग हैं। उन्होंने आपके बेटे के खिलाब पक्की F.I.R. दर्श कराईए। अब कुछ नहीं हो सकता। क्या मतलब? जनाब पक्की F.I.R. का मतलब होता है कि अब जो कुछ करेगी अदालत करेगी। आपके बेटे को जेल जाना पड़ेगा। अब भू अभी तक थाने से वापस नहीं है। पता नहीं, अश्वी जेल से छोटा भी है या नहीं। अच्छा दो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। किस से पोछूँगा। हेलो! आप? हाँ? कैसी हो तुम? और वागी सब लोग आए? वो अम्मी मौहले में कहीं गई हैं और अबू का पता नहीं। साही थायम पाज में में? हाँ? कोई काम थापको? हाँ काम थाइए, अश्वी बात करनी जा। व्पोन पे कर लेते हैं? यह फोन पे कर सकता लेकिन तुमें सामने देखते हुँए तुम्हारा हाथ पकड़कर तुमसे बात करने का मज़ा ही कुछ और है वैसे मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मुझे हाँ देखकर तुमें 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 इस खुशी नहीं हुई आप ऐसा क्यों कह रहे हैं तुमाई शकल देखकर बारा बज़ रहे हैं बहुत ही अन्रॉमांटिक वैसे तो लड़कियां तो रसे मौकों की तलाश में रहती है नहीं मैं तो बहुत खुश हूँ चूटी औरत है हां शकल सी जूटी लग रहे हैं और इसका हसाब में बाद में करूँगा अभी तो में खुश खबरी देने आया था कौन सी वो तुमारा वो पागल आशिक था ना चोर फ्रॉड वो चोरी के लजाम में पकड़ा गया और थाने पहुंच गया वैसे मैं तो बहुत खुश हूँ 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 बहुत अच्छा उसके साथ बहुत उच अच्छार जमाते मुझ से आधा पढ़के समझ रहा था कि उच से आगे पहुंच जाएगा लेकिन देखो ना चोरों का अंजाम क्या होता है शुकर है भई आम ऐसे नहीं है तुमारा शौर बिलकुल ऐसा नहीं है सही हो असके साथ बिलकुल सही हो है मुझ आप बस इतना बताईए कि मामो के से कोई बात हुई है के नहीं हुई अरे बेटा हुई है वो कहरें तुमारे खलाफ पकी अर्फागार कर चुकी है अब कोश से जमानत हो गी क्या मतलब जमानत कोश से होगी तब तक मैं यहीं बढ़ा रहूंगा हवालात में देखिने मेरी बात को समझने की कोशिश करें मैं इस मामले में बिलकुल भी मुलबस नहीं हूँ उसमें मेरा कोई हाथ नहीं है प्लीज मेरा यकीन करें आगे यह बेटा मुझे यकीन है तुम खबराओ नहीं खलील भाई वकील से बात कर रहे हैं देखिए आज हफ्ता है कलितवार असा बंद होगा मंडीत है कि लोग फाइल बना के कोट बिजवा देगा और मुझे जेल हो जाएगी मेरे पाँ बहुत कम है तुम के करने को जीत हमेशा सच्की होती है अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा तुम अपने जमीर के आगे तो मुतमाइन हो ना मेरे जमीर एक बाहिद अदालत है जामनसुर कुरू जी जा मुझे तुम पर फखर है बिटा तुम फिकर नी करो मुश्किल की ये राज बहुत जल्द कट जाएगी इंशालला मैं जानता हूं नी बहुत परिशान है आप प्लीज उनका ख्याल रखिए तुम फिकर नी करो पिटा इसफर आगया घर नहीं एफ आयार कट चुकी है परसों कोट खुलेगी तो उसका चाला नजमा होगा वो सकता है उसे जेर हो जाए हाई अल्ला तो बहुत बुरा हुआ मगर वो बाई साब तो जमानत के लिए गय थे ना हाँ लेकिन पुलिस अपनी कारवाई पहले ही टाल चुकी थी अब तो कोट ही से उसको रहाई मिलेगी हाई हाई सलमा पाकी तो बड़ी बुरी हाला तो यह होगी रो रही थी बहुत लेकिन इस परेशानी में भी उनकी अखर नहीं गई मेरे सलम का जवाब नहीं दिया चले कोई बात नहीं हमने तो अपना फर्स पुरा कर दिया कल को यह तो नहीं कहींगी ना कि कोई पुछने नहीं आया अच्छा मैं मूहाद दो कर आ रहा हूँ हस्पी को जेल हो जाएगी यह क्या हो किया यह आला प्लीज थे साथ कुछ बुरा ना हो हलो हेलो अनी डर्लिंग कैसी हो जाने मन कौन तुम्हारे आशिकों में से एक अधनास आशिक पर पापा असफर का क्या होगा अब जो भी होगा मंडे को होगा कल तो छुटी है दुआ करो बस तुपो कितना परिशान हो रही होंगी अच्छा उसको किस थाने में रखा गया है तुम्हे क्या है जहां मर्जी रखा गया हो चलो फिर मैं तुम्हे कुछ दिखाता हूँ जिसे देखने के बाद तुम्हें ये अंताजा अच्छी तना से हो जाएगा के मैं तुम्हें कितना जानता हूँ बाकी बातें बाद में होंगी एसी चाहिए दुम्हें मैंने तो बड़ी कोशिश की अस्वर के बहुत से बात करने की लेकिन राप्ता ही नहीं हो सका उससे अब गय तो थेना थाने उसे छुडवाने अब काम नहीं हो सका तो क्या करें बस काफी है बेगम साहिबा वो कोई गयर नहीं है मेरा भांजा है और मुझे शुरू ही से प्यारा है और हमारे खांदान में उससे ज्यादा होनाहार और लायक कोई बच्चा नहीं बड़ा होनाहार है भई अरे वह चोर है चोर इतना बड़ा फ्रॉड करके वह जेल पहुंच गया और आप अब भी लगए में उसकी तारीफें करने अरे इल्जाम है उस पे बई मैंने उसे कितनी मरतबा लाको रुपए पेमिंट लेने के लिए बेचा है मजाले के एक रुपया भी इदर से उधर किया उसने तुम्हारा लाडला जो है ना वो बीच में मेरे काशी को उस चोर से मिलाने की कोई जरूरत नहीं है और काशी अपने बाप की कमाई इस्तमाल करता है उसकी मर्जी वो जितना चाहे खर्च करें ये तुम ही हो जिसने अपने लाडले को इतने लाड़ प्यार में रखके बिड़ा खरका ना उसकी सौबत अच्छी है ना नियत जी नहीं ऐसी कोई बात नहीं है बस थोड़ा सा लापरवा है वो और पिर अमीर घरानों के लड़के तो ऐसे ही होते है अजीब मंदख है तुमारी अब खुदा करें वो हानिया को यहां लाके सही तरीके से रखी कहीं मैं अपने भाई के सामने शर्मिंदा ना हो जाओं जितनी हानिया की अवकात है ना उसी हिसाब से रखेंगा मुझसे पर पापा असफर का क्या होगा अब जो भी होगा मंदे को होगा कल तो छुटी है दूआ करो बस तुपो कितना परेशान हो रही होगी क्या है अम्मा मान भी जाओ ना कबसे मिन्नते कर रहा हूं तुम्हारी चलो हटो दफाओ जा जाके अपनी बीबी की मिन्नते कर जो तुझे अगले जहां में बख्षाएगी अम्मा अब मैं तुझे कैसे समझाओं हाँ अम्मा तो पागल हो गई है ना कुछ सुन सकती है ना ही समझ सकती है लानत है ऐसी आउलात पे मेरा ये मतलब नहीं था अम्मा तुम भी तो हालात को देखो हवा का रूख पहचानो हाँ तेरे खुबारे से हवा निकल गई बीवी ने दो मिनिट में धोबी पटका क्या दिया कि दुमदबा के कोने में बैढ़िया ना से मैं तयार हूँ हास्पिडल जाना या नहीं हाँ हाँ चलते हैं यह देखो अब इतनी भी जहमत नहीं की तुम लोगों ने क्या अम्मा से पूछ ले मू उठा के चल दिये हाँ मा की तो कोई वकत ही नहीं है ना कंबक दो अम्मा अब इसे डॉक्टर के बस लेकर जाने के लिए भी तुमसे मुझे एनोसी चाहिए क्या है इसको क्या हुआ हट्टी-खटी तो खड़ी वे हाँ बस शोख है चोचलों पे पैसे लुटाने का नासर मैं बाई जाके गाड़ी में बैठ रही हूँ आप आजाना है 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 अकड़ तो देखो इसलिए कहती हूँ क्या औरत को सर पे मत चड़ाओ रातो रात तेरी इज़त करना भी भूल गई है हाँ माफ कर दो तुम तो मुझे अम्मा मुझे पपैं मुझे क्या करना और क्या नहीं करना दिमाग की दही बना देती हो तुम है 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 घग आख रेलागा तुम्हे एक नशे निकल गया तादिया जाओ आ लाट तुझे जहन्म भी नसीब ना करे आला तेरा बच्चा जीए लिया लाट तुझे आखर करे तानिया मैं तो तुम्हें बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ हानिया, हानिया, रमजान कहां रहती हो, कहां आती हो, कहां जाती हो, और क्या पहनती हो, सब पुछ क्योंके तुम जान हो मेरी चलो फिर मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ जिसे देखने के बाद तुम्हें ये अंताजा अच्छी तरह से हो जाएगा कि मैं तुम्हें कितना जानता हूँ बाकी बातें बाद में होगी जानता है अच्छी तुम्हें अच्छी तुम्हें अच्छी तुम्हें ठीक है मेडम लेकिन अब जल्दी मुलकात कर लिएगा जल्दी क्यों पैसे दिये तुम्हें अच्छी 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 तुम्हें नहीं नहीं, पुरा खांदान परेशान है, सिवाए हानिया के तुम हानिया के जब मैंने उसे बताया कि तुम हावालाप में हों, तो उसने का so what, उसे कोई टेंशन ही नहीं है और काश्चुप के साथ आउटिंग पचेले ज़िए अच्छा तुम छोड़ो, दुनिया तो वैसे ही पैसे की जमक धमक के पीछे भागती है, तुम यह बताओ, तुम यहाँ कोई टेंशन तो नहीं है, कोई चीज तो नहीं चाहिए नहीं बहुत शुक्री हूँ, चाह सुनो तुम यहाँ आना नहीं चाहिए ता यह लड़कियों के लिए मुनास्ब जड़ा नहीं है मैं कैसे ना आती, जब तक तक तुम्हें देखनी लेती मुझे सुकून नहीं मलता, शुकर रहे तुम ठीक हो तुम टेंशन नहीं लो, पापा कोट खुलते ही न तुम्हारी बेल करा लेंगे और मैं तुम्हारे लिए बहुत दुआ कर रही हूँ, तुम बिल्कु परशान नहीं हो मेडम जी, मलाकात का टाइम खतम हो गया है अच्छा, अस्वर अब मैं चलती हूँ, तुम अपना ख्यार लगता हूँ यह अलाब, यह मुसीबत कहां से पीठी पड़ गई मेरे और मेरे इतनी परसनल पिक्चर्स उसके पास कैसे पहुंच गई है यह बहुत खतरनाक लड़का लग रहा है मुझे किस से बात करूँ अम्मी को बताऊंगी तो वो परेशान होने के लावा और कुछ नहीं करेंगी ए दिल सरा, तू ही बता किस से चुर्म के है यह सजा मुझे से बात करो वरना मैं तुम्हारी तस्वीरे तुम्हारे सुस्राल भीश दूँगा और मौलने मैं तुम अपना मूँ दिखाने के काबल नहीं रहोगी या अल्ला, मुझे मजीज जिल्लत से बचा रहो तू जानता है कि मुश लड़की को नहीं जानती और नहीं मैंने कभी किसी को अपनी कोई पिक्चर भीची सिवाए अस्वी के नहीं या स्वी का काम नहीं हो सकता वो मर जाएगा लेकिन नेरी कोई बात बाहर नहीं निकालेगा इतना मुझे यकीन है असे लेकिन फिर कैसे यह सब को गया काशिफ कि इपनी दुपहर में कहा जा रहे हो वो आपकी बहू को शादी की शॉपिंग करवाना मगर किसकी इजाज़त से डाड ने चाचु से बात की थी और चाचु ने चाची से क्यों आपको नहीं पता किया अच्छा अच्छा तो मुझ से किसी ने पूछना मुनासे भी नहीं समझा आपने कौन से मान जाना था तो पूछने का फाइदा हम तो इसका मतलब यह है कि हानिया ने इस घर में आने से पहले ही सूसर और शोहर दोनों को काबू कर लिया वैसे सही कह रही हैं यहानिया बहुत चलाक है बतानी मुझ भी क्या जादू करती है मैं आजकल सिर्फ उसी की बात मानता हूँ कुछ पाग्रम जरूर है मैं पागल तो नहीं होगे मैं अभी फोन करती हूँ जी खलील साहब मैंने यह कहने के लिए फोन किया है कि आपने काशी को हानिया के साथ शॉपिंग करने जाने की जासत कैसे दी मुझ से पूचे बगएर मैं क्या करूं अगर आप ठाने में आतो मेरी बात सुने पहले आप गोर से ओहो घर आके भी कौन सा सुन लेनी आपने जी ठीक है ठीक है आप घर आएं पिर बात हो अम्मा वार रस्था खौरी काटके आया हूँ मैं तो बहुत ठक गया हूँ बूग लग लगी कुछ खाने को है घर पे क्या हाँ मेरा कलेजा भून ले हाँ तुम्हारी बेगम तो मुतंजन बनाके गई थी ना भूग की प्यासी बैटी हूँ मैं अम्मा कम से कम आप सालन तो बना रेती मैं आंके रोटी ही डाल लेती हाँ तेरे बाप की नौकरान ही हूँ ना मैं के बेगम साहिबा आएंगी मनों सल्वा लेकर उसके आगे पीछे गूम कर आईये तू लेकिन सास का ख्याल नहीं आये तुझे तुम्हें वही करना पड़ेगा जो मैं तुमसे काओंगा हर्गेज नहीं मैं तुम्हारी ब्लैक मिलिंग में कभी नहीं आऊँगी तो ठीक है मैं तुम्हारे गरा जाऊंगा उसके बाद जो होगा उसकी सारी जिम्मेदारी तुम पर होगी मेरे बच्चे को इतनी देर से गई वे हैं मुझे मैं क्या आगे तुम दोनों चार गंडे से तुम इसके साथ गए इतनी तो देर नहीं लगती किसी डॉक्टर के पाथ अम्मा वार रस्था खुरी काट के आया हूं मैं तो बहुत थक गया हूं बूग लग लगी कुछ खाने क है गर पे क्या हां मेरा कलेजा भून ले हां तुम्हारी बेगम तो मुतंजन बनाके गई थी ना भूकी प्यासी बैटी हूं मैं अम्मा कम से कम आप सालन तो बना रहे थी मैं आंके रोटीय डाल लेती हां तेरे बाप की नौकरान ही हुँ ना मैं के बेगम साहिबा आएंगी मनो सल्वा लेकर उसके आगे पीछे गूमूँगी साथ घर गूमकर आईये तू लेकिन सास का ख्याल नहीं आये तुझे तानिया तुम अंडे बनाओ और बादार से रोटियां लेया तो मुझसे भूक नी परदाश्त हो रही है नासर मुझ में हिमत नहीं चुले कि आके खड़े होने की हां तो बीबी बच्चा पैदा करने की कोई ज़रूरत नहीं थी ना इतनी नाजुपरी थी तुम अरे अमा लड़ो नहीं तुम मैं बादार से ले आता हूं खाना यार लाओ दानिया पैसे दो दे दे सुन पटी पैसे मांग रहा है कोई जायदात नहीं मांग रहा निकाल पैसे सुन रहती है सारा वक्त तौबा इसको देखके तो मेरा दिल देलता है यार ये दोसो रुपे में क्या आएगा कम असकम पांचो तो दो ना बजार जा रहा हूं मसालन लेने आए सुन पटी मुझे ये बता के दोसो में आजकल क्या आता है उसको दोसो पकडा रही है तू पांसो निकालना देख बीबी पकाने के अलले नहीं है तो बजार के तलले पूरे कर ले समझी तो कि दोसो मुझे वापस करते हूं कि देख नासर तू मेरे लिए जो है ना दाल गोश्ट लिया ना भाई साधी डाल मेरे हलक से नहीं उतरती बहिया अच्छा ममा मैं यूं गया और यूं वापस आया तानिया तूम सलात बनाऊ था ठीक है कि जा दर्वाजा बंद कर देना जा जा के बना सल उठ ना उठ जा सुन पटी कहीं की उठ जाना जल्दी चल मनूज जा कि कमबफद साथ सत पर्ज भी ले गई हजार दो हजार ही रख लेती मैं हेलो अगर तुम आज मेरा फोल ना उठाती ना तो मैंने कल जगा जगा तुम्हारी बद्नामी के इस्तिहार लगा देना थे देखो तुम कौन हो कौन नहीं मैंने जानती लेकिन तुम मेरे पिछी क्यों पड़े हो आगर चाहते क्या हो तुम मुझ से हाँ अब आई होना लाइन पर थवाल भी अच्छा है तो जाने मन मैं तुम से दोस्ती करना चाहता हूँ मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ लेकिन मैं तो वैसा ही लड़का हूँ और तुम्हें वही करना पड़ेगा जो मैं तुम से कहूँगा हर्गेज नहीं मैं तुम्हारी ब्लैक मिलिंग में कभी नहीं आउँगी तो ठीक है मैं तुम्हारे गार आजाओंगा उसके बाद जो होगा उसकी सारी जिम्मेदारी तुम पर होगी यह तुम हर वक्त फोन के साथ क्यो चिपकी रहती हो बजार नहीं जाना क्या अमी मेरा मूट नहीं हो ना अरे चलो ना बेटा मूट भी सही हो जाएगा वो काशिफ आ रहा है हमें लेने के लिए अब निकलो इस किछन से आजो पूरी रात कुसर को जहने मेरा असफर कैसा होगा अरे ठीक है असफर मैं नाश्टा लेकर गया था उसके लिए आप अकेली ही चले गए मुझे भी साथ ले जाते मैं भी मिल लेती उससे अरे वो ठाना है हर कोई मूट आकर नहीं जा सकता मेरी बात हुई थी असफर से वो ठीक है बस दौा करो कि आज का दिन को अच्छी ख़बर लेकर आए ये खलील भाई भी ना कहने को तो तालुकात कैनेडा तक है लेकिन बस मेरे बच्चे के लिए कुछ नहीं हो पा रहा उन से अरे वो ही तो सब कुछ कर रहे हैं ये जो असफर हावालात में सकून से है खा पी रहा है उनी की वज़ा से हो रहा है तो भी मेरा बेटा बाहर क्यों नहीं आ रहा है ये लगे हुए हैं आज हम असफर के बात से मिलने जाएंगे तो तुम दौा करो कि वो मान जाएंगे अल्ला करे इस मनूस आदमी के दिल में रह्मा जाए मेरे बेटा के लिए मेरा बेटा माना हो जाएंगे असफर का रवया कितना चेंज था ना मुझे यकीन है मेरी मुखबत की कशिश उसे मेरी तरफ खेंच लाएगी बहुत जब वो मेरा हो जाएगा या उसे मेरा होना पड़ेगा नहीं ये दिल से वहानिया की अमानत है मैं इसमें खयानत नहीं कर सकता मुझे जायद उसके बड़ते कदम रोकने होंगे अब नौशाब आप पीछे नहीं हटेगी मुझे जायद नहीं अच्छा मुझे बाप बताओ अगर तुमारी लाइफ में मैंनी होता कोई असफर होता तो तब ही तुम ऐसी ही रहती किया किसका फोन है आप पता नहीं लाव में देखो क्या सोच रहे बटा मैंने ये बात किसी को बताई ही नहीं है लेकिन जब जब पुलीस मुझे अरेस्ट करने के लिए आफिस आई तो उससे थोड़ी देर पहले ही रजा मेरे पास आई उसने मुझे का कि जितनी जल्दी हो सा कि तुम यहां से भाग जाओ ताकि सबको यकीन हो जाए कि तुम ही जोड़ी अब ये कौन ता कमभखत मारा तुम चाहती क्या और कितने लड़कों से दोस्ती है तुमारी अमे मेरी किसी से कोई दोस्ती नहीं है और ये बतनी क्या चाहता है कॉल करके मुझे डराता रहता है धंकाता रहता है ये मेरे पैसे है, ये मुझे चाहिए है ना मुझे तू ये बता, तू राशन लेकर आती है, बिजली का बिल भरती है सारे काम जो ये करता है ना उसी को पैसे दूंगी में ये ची डॉक्टर के पास जाने, डिप लगवानी है तो तेरी डॉक्टर नी ने ना मत मार दी है वो सिरफ अपने पैसे चाप रही है और तू पागल है अपनी महनत की कमाई जाए और उसे लुटाई जा रही है लुटाई जा रही है तो क्या करू मैं बहांचे को मैं तनाच पड़दूूं सडने तू जेल में उसको तो ये तो अस्फर को सोचना चाहिए था ना फ्रॉड करने से पहले अपने साथ साथ दूसरों को भी मुसीबत में डाल रखके